आपने यूट्यूब में कई सारे वीडियो देखे होंगे कि भाई ये छोटी सी मशीन है, ये मशीन लगाओ और आप महीने के लाखों रुपए कमाओ। दोस्तों, बिजनेस करना इतना आसान भी नहीं है। जब भी बिजनेस स्टार्ट करो तो बहुत ही सोच समझ के बिजनेस स्टार्ट करना चाहिए। आज मैं जो business idea बताने वाला हूँ उनके अलग-अलग तीन चार तरीके से मैं आपको बताऊंगा कि आपको कौन से तरीके से इनको स्टार्ट करना चाहिए ताकि इनमें आपको इन्वेस्टमेंट बहुत कम लगे और प्रॉफिट बहुत ही अच्छा हो। वीडियो चाहे कितनी ही लंबी क्यों ना हो, मगर इन बिजनेस को पूरी तरह से आपको समझना है तो वीडियो को पूरी देखना होगा। तो प्रणाम मेरे प्यारे दोस्तों, मेरा नाम है परखा और आप देख रहे हैं pyor business. तो चलिए फटाफट ये बिजनेस भी सीख लेते हैं। कई मित्र मेरे को कमेंट कर रहे थे कि सर सरसों का बिजनेस कैसे स्टार्ट किया जाए, छोटी सी सरसों मिल कैसे बनाए, ये बिजनेस कैसे किया जाए, इनका प्रॉपर बिजनेस करने का तरीके के साथ आप एक अच्छा सा वीडियो बनाइए। तो आज भाई मैं आपको बताने वाला हूं कि सरसों की अगर आप छोटी सी मिल बनाए या केवल पैकिंग करके ये बिजनेस कैसे किया जा सकता है। सबसे पहले हम वो तरीका देख लेते हैं जो ज़्यादातर आपको यूट्यूब चैनल वाले बताते हैं कि भी एक छोटी सी ऑयल मिल लगा लो अपने यहाँ या अपने घर पे। अगर इन छोटी मिल आप बनाना चाहते हो तो आपके पास कम से कम 400-500 चौरस फुट जगह होनी चाहिए, एक दो लेबर होने चाहिए और कुछ इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। यहाँ कुछ इन्वेस्टमेंट से काम होने वाला नहीं है, उनकी बात हम आगे वीडियो में करते जाएंगे। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि यहाँ आपको कौन-कौन सी मशीन लगेगी। सबसे पहले तो सरसों की पिलाई करें और ऑयल निकालने वाली आपको मशीन खरीदनी पड़ेगी जो आपको 2.5 या 3 लाख के आसपास आएगी। फिल्टर प्रेस मशीन की आपको ज़रूरत होगी, फिलिंग मशीन की आपको ज़रूरत होगी, बाकी कुछ पैकिंग के कुछ रॉ मटेरियल की आपको ज़रूरत होगी, वेट करने वाली मशीन की ज़रूरत होगी, वैसे कुछ कुछ मशीन की आपको ज़रूरत होगी इन छोटी सी मिल स्टार्ट करने में, और उनमें आपको कम से कम 3 से 4 लाख का खर्चा होने वाला है। अब हम देखते हैं कि इन बिजनेस में कमाई कितनी होती है। अगर आप 100 किलो सरसों की पिलाई करोगे तो इनमें से 35 किलो ऑयल निकलेगा, यानी कि 35 किलो सरसों का तेल निकलेगा जिनको आप मार्केट में सेल कर सकते हो। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि इनमें आ, कितना कॉस्ट आता है और फिर हमें कितना प्रॉफिट मिलता है। सरसों की रेट देखिए आज की डेट में, तो अब तो भाई सरसों का रेट जो है पिछले एक साल से बढ़ रहा है, यानी कि बढ़ा हुआ ही है। पहले वो पैंतीस सौ चार हज़ार के आसपास पर क्विंटल रेट था, आज की डेट में 6000 से ऊपर की बात है, नीचे नहीं है। तो इसमें आने का खर्चा लगेगा, लेबर चार्ज लगेगा। हम यहाँ 100 किलो सरसों का एग्जाम्पल लेते हैं तो 100 किलो सरसों की मूल्य हुआ 6500 रुपये। अब अगर आप गुजरात में हो तो कोई दिक्कत नहीं, आप बिजली से चलाओगे। अगर कहीं बाहर के स्टेट में हो और आपके यहाँ बिजली की सुविधा न हो तो आपको इनको जनरेटर से चलाना पड़ेगा। अगर बिजली से चलाओगे तो भी इसमें कम से कम 50 रुपये बिजली का चार्ज होगा, और जनरेटर से चलाओगे तो तो वो और बढ़ जाएगा, कोई सौ रुपये के आसपास आपका डीजल खर्च होगा इसमें। तो हम इनमें अभी पचास रुपये मानकर चलते हैं। लेबर चार्ज की बात करें तो आपको कम से कम पचास रुपये लेबर चार्ज लगने वाले हैं, तो हम यहाँ पचास रुपया लेबर का जोड़ते हैं। अब इनमें से पैंतीस किलो ऑयल निकलेगा, तो इन, इनको अगर आप लीटर के हिसाब से बेचोगे तो अगर एक एक लीटर की हम बात करें तो अड़तीस बोतल बनेगी इनमें से, जिनको आप सेल कर सकते हो। और तो इसको बोतल आपको लेनी पड़ेगी, इनको फिर स्टिकर छपवाने पड़ेंगे, मजदूरी होगी, इनमें बॉक्स में भरना होगा इनको। तो ये सब मिला के हम एक बोतल पर दस रुपया चार्ज लगाते हैं, सब कुछ मिला के तो तीन सौ अस्सी रुपया जो है वो हमारा पैकेजिंग का हो जाएगा। ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि छः हज़ार पाँच सौ में आपको सरसों मिल ही जाए, रेट आपको ज़्यादा भी देनी पड़े या दो सौ तीन सौ रुपया कम में भी आपको मिल जाए, मगर हम यहाँ एक एवरेज देख लेते हैं। ये सब कुछ मिला के हो गया छः हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये। जब आप 100 किलो सरसों लाते हो और इनका ऑयल बनाते हो तो आपको छः हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये चार्ज लगेगा। अब इसमें हमने गोडाउन चार्ज नहीं लगाया है और कुछ जो छोटे मोटे चार्ज हैं वो नहीं लगाए हैं, बाकी वो भी अगर हम लगाए तो करीब करीब इनकी प्राइस हो जाएगी सात हज़ार रुपये। अब हम देखते हैं इनमें से हमें कितना आउटपुट मिलता है। देखिए यहाँ हमारे पास 35 किलो ऑयल बनकर तैयार हुआ है तेल और पैंसठ किलो खली हमारे पास है। अब मार्केट रेट की बात करें आज की सरसों की, तो देखो सरसों जो है वो रिटेल में 180, 170 से भी ज़्यादा रेट से बिक रहा है, मगर हम रिटेल में नहीं बेचने वाले हैं क्योंकि आप तो भाई मिल बना रहे हो तो आपको इनको होलसेल में सेल करना होगा। और अगर होलसेल की बात करें तो आज की डेट में हमारे यहाँ बाईस सौ रुपये में एक टीन का डब्बा मिल रहा है, यानी कि एक डब्बे में पंद्रह लीटर तेल आता है और इनकी होलसेल प्राइस बाईस सौ रुपये है, यानी कि इसको हम गुणा करें एक लीटर में तो ये 146 में हमारे यहाँ मिल रहा है। अब मिल में वो कितने रेट से निकलता होगा मालूम नहीं, मगर इसमें मैं ये नहीं कहता हूँ कि बिल्कुल शुद्ध होगा, इसमें कुछ ना कुछ मिलावट ज़रूर की गई होगी। तो आपके पास तो बिल्कुल शुद्ध है, तो फिर भी आपको 145 से ज़्यादा रेट तो मार्केट में नहीं मिलेगा, क्योंकि आपको भी मार्केट के हिसाब से चलना पड़ेगा। तो ये अड़तीस पैकेट आपने बनाए और 145 रुपये के हिसाब से देखें तो पचपन सौ दस रुपये होते हैं, तो पचपन सौ दस रुपये आपको तेल के मिलेंगे। और आपके पास पैंसठ किलो खली हैं जिनका आपको पच्चीस रुपये के हिसाब से सोलह सौ पच्चीस रुपये मिलेंगे। तो ये कुल मिला के कितने होते हैं आप देख लो। अब भाई यहाँ हम सात हज़ार में खरीदते हैं और सात हज़ार एक सौ पैंतीस में बेचते हैं, तो बीच में हमें कितना मिला, केवल एक सौ पैंतीस रुपये, यानी कि एक लीटर ऑयल में हमें कोई साढ़े तीन रुपये के आसपास प्रॉफिट मिल रहा है। अब मेरे हिसाब से आप इतना इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, ये सब कर रहे हो और साढ़े तीन रुपया प्रॉफिट कोई बहुत ज़्यादा प्रॉफिट नहीं है।
ये भी हो सकता है अगर आपको और सस्ता बेचना पड़े तो ये प्रॉफिट और भी कम हो सकता है। तो जो जो छोटी छोटी मिल वाले हैं, इन सारे लोगों के साथ करीब करीब यही होता है, इसलिए वो होलसेल में नहीं बेच सकते हैं। अब यहाँ तो कुछ भी प्रॉफिट नहीं दिख रहा है। अगर आपको इन मिल में, छोटी सी मिल में प्रॉफिट करना हो तो आपके पास अब दो विकल्प हैं। पहला तो ऑप्शन ये है कि आपको इन तेल में मिलावट करनी पड़ेगी कुछ और तेल की, ताकि इनकी रेट कम हो जाए और आपको कम से कम दस रुपया एक लीटर पे प्रॉफिट मिल जाए। अब गवर्नमेंट ने भाई भाई मना कर दिया है, एफ एस एस ए आई ने मना किया है कि अब आप सरसों के तेल में कोई मिलावट नहीं कर सकते। तो मैं नहीं कहता हूं कि आप इसमें कोई मिलावट करें, मगर दूसरा ऑप्शन आपके पास ये भी है कि आप इनको होलसेल में ना बेचें, क्योंकि आपके पास वैसे प्रोडक्शन बहुत कम होगा, तो आप इनको रिटेल में सेल कर सकते हो। रिटेल में आपको आराम से एक सौ सत्तर रुपये, एक सौ अस्सी रुपये के आसपास जो है वो प्राइस मिल जाएगी, तो इसमें आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा। अब यहाँ तो मुझे तो कोई ज़्यादा प्रॉफिट नहीं दिख रहा है, तो फिर यूट्यूब वाले जो वीडियो बनाते हैं वो अपनी वीडियो में चिल्ला चिल्ला के बोल रहे हैं कि भाई ये मशीन ले लो, लाख कमाओगे, लाख कमाओगे। अरे लाख कमाओगे क्या खाक कमाओगे आप इसमें, क्योंकि इसमें कोई प्रॉफिट तो है नहीं, तो क्या कमाओगे। मगर भाई ये लोग वीडियो इसलिए बनाते हैं कि इनको कंपनियों के पास से पैसे मिलते हैं, तो इसलिए वो चिल्ला चिल्ला के बोलते हैं। मुझे कोई कंपनी के पास से मिल नहीं रहे और मुझे ऐसे कोई पैसे चाहिए भी नहीं, ताकि जिसमें मुझे पैसे मिले और आपके साथ कोई धोखाधड़ी हो और आपको मैं कोई कुएं में या खड्डे में डालूं, ऐसा मैं नहीं करूंगा। अगर मुझे पैसे कमाने होंगे तो मैं कोई और रास्ता ढूंढ लूँगा। और वैसे ही आज मैंने एक और रास्ता भी ढूंढ लिया है कि मैंने भाई अमेजन में अपना एक स्टोर बनाया है, जिनकी आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, उन लिंक पर क्लिक कीजिए और फिर मेरे स्टोर के थ्रू आप अमेजन साइट पर चले जाइए और फिर आपको जो भी खरीदी करनी है वहाँ से आप शॉपिंग कीजिए, उनमें से कुछ ना कुछ मुझे बेनिफिट ज़रूर होगा, वहाँ आपका कोई भी घाटा नहीं होगा। लोग बोलते हैं कि बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट से आप इनको स्टार्ट कर सकते हो, मगर इसमें एक तकलीफ ये है कि ये कम इन्वेस्टमेंट वाला बिजनेस नहीं है, बहुत ही ज़्यादा इन्वेस्टमेंट वाला बिजनेस है। क्योंकि जब सीजन आती है तब तो आपको सरसों बहुत ही कम रेट में सस्ती और जितनी चाहिए उतनी मिल जाएगी, मगर जब सीजन इनकी आउट ऑफ हो जाएगी, चली जाएगी, फिर बाद में आपको सरसों मिलना मुश्किल हो जाएगी और जो मिलेगी वो बहुत महंगी मिलेगी, तो फिर आप बड़ी-बड़ी कंपनियों के सामने नहीं टिक सकोगे। ये इन बिजनेस में बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम है और इसलिए छोटे-छोटे यूनिट जो हैं वो ज़्यादातर नहीं चल सकते बड़ी-बड़ी ब्रांडों के सामने, क्योंकि यहाँ जो बड़ी-बड़ी ब्रांड हैं वो तो भाई सीजन में अपना पूरा माल ले लेती हैं, स्टॉक कर देती हैं। आपके पास कौन सा स्टॉक होगा, तो फिर आपको आगे जाके बहुत ही प्रॉब्लम होगी। तो मेरा तो ये कहना है कि अगर आपको इस टाइप का बिजनेस करना है तो आपको कोई मिल नहीं लगानी है। मैं आपको दूसरा ऑप्शन बताता हूँ, आप उन ऑप्शन से इन बिजनेस को स्टार्ट करें।
आपको खरीदनी है filter press machine, filling machine और पैकिंग का जो भी सामान है वो सब आपको खरीद लेना है। और जो तेल है वो आपको जो बड़ी बड़ी यूनिट है, जो बड़ी बड़ी मिले हैं, उनके पास से आपको रेडीमेड कच्चा तेल खरीद लेना है। और कच्चा तेल खरीद लेने के बाद आपके यहाँ इनको आपको फिल्टर करना है और आपके यहाँ इनको पैकिंग करना है। देखिए, बहुत ही बड़ी बड़ी ब्रांड है, जो ब्रांड बहुत बड़ी है वो भी यही काम कर रही हैं। आप देखो, ये फोटो मैं आपको दिखा रहा हूँ, जो हमारे यहाँ चल रही हैं, गुजरात की हैं, बड़ी ब्रांड हैं, मगर ये भी मैन्युफैक्चर नहीं करती हैं क्योंकि ये पैकिंग करती हैं। ऐसी और जो बड़ी बड़ी ब्रांडें हैं, कई ऐसी बड़ी ब्रांडें हैं जो मैन्युफैक्चर नहीं करती हैं। क्या भाई वो मैन्युफैक्चर नहीं कर सकती? क्या इन लोगों में उतनी बुद्धि नहीं है जितनी आप में है? वो अपना क्यों मैन्युफैक्चरिंग यूनिट नहीं लगाती हैं? क्योंकि इनको इसमें प्रॉफिट नहीं दिख रहा है। इनको दिख रहा है कि हम इनसे तो अच्छा है कि हम रेडीमेड तेल खरीद लें, इनको प्रोसेस करें और पैकिंग करें। आप देख लेना अपने किचन में जाके, आप जो तेल यूज़ कर रहे हो सरसों का, जो ब्रांड का यूज़ कर रहे हो, क्या वो मैन्युफैक्चर कर रही है या केवल पैकिंग कर रही है? इनके ऊपर लिखा होगा कि मैन्युफैक्चर बाय, पैकिंग बाय, तो वो देख लेना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो मैं भी आपसे कहता हूं कि आप इन बड़े बड़े ब्रांडों की माफक अपना खुद का मैन्युफैक्चर न करें, कोई तेल बनाने वाली मशीन न लाइए और बस सिर्फ इनको फिल्टर कीजिए और इनको पैकिंग कीजिए। तो इनमें जो है वो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा। और यहाँ भी आप पर किलो आठ रुपये दस रुपये के हिसाब से प्रॉफिट कर सकते हो। अब बिना मशीन, बिना मैन्युफैक्चर किए, बिना कोई खली का टेंशन, बिना कोई रॉ मटेरियल का टेंशन, आप दस रुपये पर किलो प्रॉफिट कर सकते हो। तो फिर मैन्युफैक्चर के झमेले में पड़ने की मेरे हिसाब से कोई भी ज़रूरत नहीं है। और ये दूसरा ऑप्शन जो है वो आपके लिए बहुत ही कारगर रहेगा और आपको इन ऑप्शन से ही बिजनेस को स्टार्ट करना चाहिए। मैं आपको एक और तीसरा ऑप्शन देता हूँ। इसमें आपको न तो कोई मैन्युफैक्चर करना है, न तेल को फिल्टर करना है। जो फिल्टर किया हुआ मतलब कि बिल्कुल प्योर शुद्ध तेल है, वही आप कंपनी के पास से खरीद ले। देखिए, बड़ी बड़ी ब्रांड हो या छोटी ब्रांड हो, कई ब्रांड ऐसी भी हैं जो अपना खुद का मैन्युफैक्चर करती हैं और खुद का पैकिंग भी करती हैं। तो ऐसी कंपनी के पास से आपको बिल्कुल रेडीमेड यानी कि तैयार तेल जो है वो खरीद लेना है जो फिल्टर किया हुआ है, और आपके यूनिट में लाके इनको केवल पैकिंग करनी है और कुछ भी नहीं। यहाँ आपको कोई भी मशीन की ज़रूरत नहीं है। मान लीजिए आपको एक एक लीटर का छोटा सा प्लास्टिक बोतल में पैकिंग करना है तो मार्केट से बोतल लाइए, स्टिकर लाइए, इनके ऊपर लगा दिए, इनमें तेल डाल दो और इनके ऊपर जो कैप आती है वो ऑटोलॉक कैप होती है, बिना मशीन की, ये बिल्कुल मैनुअल किया जा सकता है। आप अपने हाथ से इनको बंद कर दो, फिर आप इसको नहीं खोल सकते। अगर आप इनको खोलोगे तो इनका जो लॉक किया हुआ है वो खुल जाएगा।
तो इनमें आपको कोई भी मशीन की ज़रूरत नहीं है, आप मैन्युअली इसको पैक कर सकते हो। बॉक्स में रखो, बॉक्स को पैक करो और सीधा मार्केट में सप्लाई करो। ये जो तरीका है सबसे बेस्ट और सबसे बढ़िया है जब आप बिल्कुल नया नया स्टार्ट कर रहे हो तो इनसे क्या होगा कि जब आप मार्केट में जाओगे तो आपको पता चल जाएगा कि मार्केट में किस टाइप के ऑयल बेचे जा रहे हैं, ऑयल की क्वालिटियाँ क्या-क्या होती हैं, रेट क्या होते हैं, पेमेंट कंडीशन क्या-क्या होती हैं, वो सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। फिर बाद में अगर आप फिलिंग मशीन लगाना चाहते हो ऑटोमेटिक, तो वो भी लगा सकते हो। या अगर आप ये चाहते हो कि भी फिल्टर मैं खुद करूंगा, मैं तो कच्चा ऑयल मंगाऊं, तो आप वो भी कर सकते हो, मगर वो धीरे-धीरे स्टार्ट आप वहां से कीजिए। मेरे हिसाब से ये तीसरा ऑप्शन आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा। जो ऑयल मार्केट में एक सौ पचास रुपये, एक सौ पैंतालीस रुपये बिक रहा है, वो आपको कम से कम पाँच रुपये कम रेट से तो मिल ही जाएगा। इस पैकिंग में आप ज़्यादा नहीं तो कम से कम पाँच रुपये पर किलो ज़रूर कमाओगे। और दूसरी बात, अगर इनमें आपको कुछ भी समझ नहीं आ रहा है कि भी मैं कहाँ से स्टार्ट करूँ, कैसे स्टार्ट करूँ, तो मैं आपको एक और ऑप्शन बता रहा हूँ कि आपको क्या करना है कि आपके आसपास में कोई ना कोई ब्रांड तो चल ही रही होगी। जिस टाइप की ब्रांड चल रही है इनका डिस्ट्रीब्यूटरशिप ले लो, इनकी डीलरशिप ले लो, या आप उस ब्रांड में घुस जाओ, उनमें सेल्समैन की नौकरी कर लो। सबसे बढ़िया तो ये रहेगा कि आप सेल्समैन की नौकरी कर लो उस ब्रांड की, और उस ब्रांड में अगर आप पाँच महीने छः महीने सेल्समैन की नौकरी करोगे, आप व्यापारी के पास जाओगे, उनको तेल बेचोगे, तो फिर आपको मालूम पड़ जाएगा कि भी इसमें क्या क्वालिटियाँ होती हैं, क्या प्राइस हैं, क्या टर्म एंड कंडीशन पेमेंट की होती है, सब आप समझ जाओगे। फिर आपको इन सारे विकल्प में से जो भी सही लगे वो आप करना है, और वो करोगे तो आप ये पक्की गारंटी है मेरी कि आप सफल रहोगे। बाकी ऐसे ही किसी भी यूट्यूबर की वीडियो देख लिया आपने, मशीन खरीद के आ गए, स्टार्ट कर दिया, भाई लाख बाख कुछ नहीं कमाओगे और बुरी तरह से रोओगे। तो ऐसा मत करो, पहले बिजनेस को समझो, पूरी तरह से समझ लो और फिर बहुत ही सोच समझने के बाद ही मैन्युफैक्चर बिजनेस में जाइए। सबसे पहले आप हो सके तो उसी टाइप के बिजनेस में सेल्समैन की नौकरी कीजिए, दो महीने, तीन महीने, छः महीने, जब तक आपको सही लगे। फिर बाद में जो है वो आपको रिसेल कीजिए और लास्ट में जो है वो आप मैन्युफैक्चर की ओर जा सकते हो। इन बिजनेस में जो है वो आपको 40 लाख से ज़्यादा टर्नओवर होगा तो आपको जीएसटी नंबर लेना पड़ेगा, और ये खाने की प्रोडक्ट हैं तो आपको यहाँ एफ एस एस ए आई का लाइसेंस भी लेना पड़ेगा, एम एस एम में आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। अगर आपकी ब्रांड है तो आपको ब्रांड का रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। वो तो सब आपको करना ही पड़ेगा, मगर तुरंत सबसे पहले ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। पहले आप बिजनेस स्टार्ट करो, जो तरीका आपको सही लगे, और मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताना कि कौन सा तरीका आपको सही लगा। मैं रोज़ सुबह आपके कमेंट का उत्तर दे ही देता हूं। तो आज के वीडियो में इतना ही था। फिर भी अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। हम फिर मिलेंगे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।